हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे exercise 5.2 class twelfth chapter 5। ठीक है, सबसे पहले मैंने आपको कुछ क्वेश्चन लिए हुए हैं उस एक्सरसाइज के। पहला क्वेश्चन है हमारा y is equals to sine of x square plus five. हमने क्या निकालना है, dy बट्टे डी एक्स निकालना है। ठीक है, इससे पहले की वीडियो में हम लोगों ने chain rule को समझा था। मैंने आप लोगों को उस वीडियो में ये बताया था कि chain rule होता क्या है और हम उससे रिलेटेड कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम लोग उसी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो हमारी एक्सरसाइज 5.2 के हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है y is equals to sine of x square plus five. ठीक है, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, differentiation with respect to x, इसका हम x के सापेक्ष क्या कर लेते हैं, अवकलन कर लेते हैं, यानी कि d upon d x into y is equals to sine of x square plus five, और आगे से हमारा क्या आ जाएगा, d अपॉन डी एक्स आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए chain rule में क्या होता है ना, chain rule में हम सबसे पहले ये जो साइन के साथ आपको एक्स स्क्वायर प्लस फाइव दिख रहा ना, इसको हम सबसे पहले सॉल्व करने के लिए थोड़ी देर के लिए हम इसको क्या मान लेंगे, एक्स मान लेंगे। और हमें ये पता है यदि हम साइन एक्स का एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation करते हैं तो वो क्या आता है, कॉस एक्स आता है। यानी कि मैं यहाँ से इसका differentiation क्या लिख सकता हूँ, कॉस एक्स की जगह आपका क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव आ जाएगा। ठीक है, फिर आगे आप लोगों ने क्या क्या करना होता है, जिसको एक्स माना है, हमने किसको माना था, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव को, इसको हम एक्स के रेस्पेक्ट में इसको भी क्या कर लेंगे, डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। आई होप आप लोग को ये समझ में आ रहा होगा। ठीक है, तो हमारा जो dy upon D x है ना, वो क्या आएगा, देखिए यहां से आ गया हमारे पास cos x square plus five. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर का एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation करते हैं, किसका, एक्स स्क्वायर का। तो एक फॉर्मूला होता है ना, d upon d x x की पावर एन का, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, यानी कि पावर कहाँ आती है आपकी, आगे आती है, और पावर में से वन क्या हो जाता है, सब्सट्रैक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर को आपको अगर आप एक्स स्क्वायर का differentiation करना चाहते हैं एक्स स्क्वायर की एक्स की रेस्पेक्ट में, तो इसका differentiation क्या आ जाएगा, पावर आगे आएगी, यानी कि टू आपका आगे आया, और पावर में से वन कम हो गया, यानी कि टू माइनस वन वन हो गया। ठीक है, और कांस्टेंट क्या है हमारे पास, फाइव है। तो कांस्टेंट फंक्शन का जो differentiation होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। क्या होता है, जीरो होता है। तो हमारा ये ये जो आंसर होगा, ये इस क्वेश्चन का आंसर आ गया, फाइनल आंसर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, तीसरा क्वेश्चन है sine of a x plus b. हमने इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, तो सबसे पहले हम यहां भी यही लिखेंगे, differentiation with respect to x.
तो सबसे पहले तो हम इसको y मानेंगे, y is equal to sine of a x plus b. इसके बाद क्या करेंगे, हम x के सापेक्ष से इसका अवकलन कर लेते हैं, यानी कि d upon d x into y is equals to d upon d x sine of a x plus b, ठीक है। तो यहाँ हम अगेन क्या करेंगे, chain rule की हेल्प से इसको सॉल्व करेंगे। इस पूरे को हम ना, ये जो ए एक्स प्लस बी है इसको थोड़ी देर के लिए हम x मान रहे हैं differentiation करने के लिए। क्या माना हमने, x माना। और हमें पता है यदि हम साइन x का x की रेस्पेक्ट में differentiation करते हैं, यानी कि d upon d x sine x, sine x का जो differentiation होता है वो क्या होता है, कॉस एक्स होता है, ठीक है। तो इसका differentiation क्या हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा। कॉस, अब x क्या है आपका, x है आपके पास ए एक्स प्लस बी, हम लोग क्या लिखेंगे, ए एक्स प्लस बी लिख लेंगे। आगे क्या करेंगे, अगेन जिसको हमने x माना था उसका हम x की रेस्पेक्ट में differentiation कर लेते हैं, ए एक्स प्लस बी, ठीक है। आई होप आप लोग को ये समझ में आ रहा होगा। और हमारा dy upon d x क्या आएगा, dy upon d x equal to यहां से हमारे पास आ जाएगा cos a x plus b. अब क्या होगा, यहाँ पर कोई एक रूल होता है, एडिशन का रूल होता है, ठीक है। एडिशन का रूल क्या कहता है differentiation में, पहले आप ए एक्स का differentiation करेंगे, फिर किसका करेंगे, बी का करेंगे, यानी कि ये हो जाएगा d upon d x a x plus d upon d x b, ठीक है। आई होप आप लोग को ये समझ में आया होगा। अब जो कांस्टेंट फंक्शन बी है ना, इसका differentiation होता है जीरो, क्या होता है, जीरो होता है। और ए एक्स का आप एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation करेंगे, किसको, ए एक्स को अगर मैं एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation करता हूँ, ए कांस्टेंट आपका बाहर जाएगा, और एक्स का एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation क्या होता है, वन होता है। यानी कि इसका जो फाइनल आंसर आएगा ना, यहाँ से क्या आ जाएगा, ए मिल जाएगा हमें। तो a cos a x plus b, ये क्या हो जाएगा हमारा, इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप आप लोग को ये समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कॉस ऑफ साइन एक्स। सबसे पहले हम करेंगे लेट, सपोज कर लेते हैं y is equal to हमारे पास क्या है, कॉस ऑफ साइन एक्स है, ठीक है। इसके बाद हम अगेन क्या करेंगे, differentiation कर लेंगे इसका, differentiation with respect to x, यानी कि x के सापेक्ष हम इसका differentiation करते हैं। Dy upon d x equal to d upon d x cos of sine x, cos of sine x आ गया, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इसको x के रिस्पेक्ट में differentiation करना है, ठीक है। अब अगेन हम chain rule की हेल्प से इसको सॉल्व करेंगे। हम थोड़ी देर के लिए ये जो आपके पास कॉस के साथ क्या चल रहा है, ब्रैकेट में साइन एक्स है, इस पूरे को ना हम साइन एक्स को क्या मानते हैं, थोड़ी देर के लिए हम एक्स मान लेते हैं। हमने इसका क्या करना है, differentiation करना है, इसलिए। अब एक फॉर्मूला होता है ना, यदि आप क्या बोलते हैं साइन कॉस एक्स का एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation करते हैं, d upon d x cos x, इसका जो differentiation होता है वो होता है माइनस साइन एक्स। क्या होता है? माइनस साइन एक्स होता है। तो हम यहाँ पर को कॉस एक्स की जगह क्या लिख लेंगे? माइनस साइन एक्स लिख लेंगे, ठीक है। और एक्स किसको माना है हमने? साइन एक्स को माना है। तो हमारे पास जो d y upon d x आएगा ना, d I d y upon d x क्या आएगा? माइनस साइन एक्स किसको माना था उसकी वैल्यू रखेंगे। एक्स क्या है हमारे पास? साइन एक्स है, इसकी वैल्यू रख दी। अगेन आप क्या करेंगे, जिसको आपने एक्स मान रखा ना उसका भी आप एक बार एक्स की रेस्पेक्ट में differentiation कर लेंगे, ठीक है। और जो साइन एक्स होता है, साइन एक्स का differentiation आप सभी लोग को पता ही होगा क्या होता है, कॉस एक्स होता है। तो इसका आंसर आ जाएगा minus sine of sine x into cos x. Sine x का एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation क्या हो गया? कॉस एक्स होगा। यही हमारा क्या होगा, फाइनल आंसर होगा। आई होप आप लोग को ये समझ में आया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास sec of tan under root x. हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको y मान, y is equal to sec of tan under root x ये ले लेते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम इसका x के सापेक्ष से differentiation कर लेते हैं। Differentiation with respect to x, d y upon d x equal to d upon d x. किसका differentiation करना है हमने, sec of tan under root x. इसका क्या करना है हमने, x के सापेक्ष से differentiation करना है, इसका डेरिवेटिव करना है, ठीक है। तो Chain rule में क्या होगा, अगेन हम इस पूरे को ना, ये जो टेन अंडर रूट एक्स है इसको क्या मान लेता हूँ मैं, एक्स मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। क्या माना मैंने, एक्स माना। और ये क्या बन गया हमारा, सेक एक्स बन गया। इससे पहली वीडियो में मैंने आप लोगों को जब फॉर्मूले बताए थे तो सेक एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव मैंने बताया था आपको सेक एक्स टेन एक्स, यानी कि इसका जो डेरिवेटिव हो जाएगा ना, क्या हो जाएगा आपके पास, सेक एक्स टेन एक्स, यानी कि सेक। अब आपने को, आपके पास एक्स क्या है उसकी वैल्यू रखिए, एक्स है आपके पास टेन अंडर रूट एक्स, ठीक है, टेन अंडर रूट एक्स। आगे क्या करेंगे, सेक एक्स टेन एक्स, फिर tan x tan tan under root x, ठीक है। आई होप आप लोग को ये समझ में आ रहा होगा। इसके बाद chain rule में क्या होता है, जिसको हमने एक्स मान रखा है ना उसका भी हमने डेरिवेटिव करना होता है, यानी कि हम किसका टेन अंडर रूट एक्स का भी क्या कर लेंगे, डेरिवेटिव कर लेंगे, ठीक है। आई होप आप लोग को ये सब समझ में आ रहा होगा। और ये जो टेन अंडर रूट एक्स है ना, इसमें अगेन हम क्या करेंगे, रूट एक्स को एक्स मान लेंगे थोड़ी देर के लिए। इसको क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। और हमें पता है कि टेन एक्स का जो डेरिवेटिव होता है वो होता है सेक स्क्वायर एक्स। तो ये क्या हो जाएगा, देखिए आगे हम लोग लिखेंगे, यहाँ लिख देंगे सेक एक्स। एक्स क्या है हमारे पास, sec tan under root x Tan tan under root x, tan into tan under root x है। फिर मैंने वो बताया कि टेन एक्स का जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, sec square x, sec square x की जगह क्या है, अंडर रूट एक्स, ठीक है। अगेन क्या करना है, जो आपका ये रूट एक्स है ना, chain rule से आप इस रूट एक्स का भी डेरिवेटिव कर लेंगे एक्स के रिस्पेक्ट पे। और जो रूट एक्स होता है ना, रूट एक्स का डेरिवेटिव होता है one upon two under root x. क्या होता है, one upon two under root x होता है। तो इस पूरे का जो आंसर आ जाएगा क्या आ जाएगा, sec tan under root x tan of tan under root x, और, अ, ये क्या आएगा आपके पास, sec square root of x, sec square under root x, और डिवाइड में आ जाएगा ना, रूट एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा one upon two under root x, यानी कि टू अंडर रूट एक्स आपका कहाँ आएगा, डिवाइड में आ जाएगा। और यही जो होगा आपका फाइनल आंसर होगा, यानी कि आपको डीवाई अपॉन। पांचवा क्वेश्चन है हमारे पास, sine of A x plus b whole divide by cos of c x plus d. हमने इसका, हमने क्या निकालना है, डीवाई अपॉन डी एक्स निकालना है। थोड़ी देर के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले y is equal to मान लेते हैं sine of A x plus b whole divide by cos of c x plus d. हम क्या कर रहे हैं, इसको x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो dy upon d x is equal to d upon d x sine of a x plus b whole divide by cos of c x plus d, ठीक है। इसका हमने x के रेस्पेक्ट में differentiation करना है। तो एक मैंने आप लोगों को फॉर्मूला बताया था डिवीजन रूल। तो जो डिवीजन रूल होता है ना, डिवीजन रूल क्या होता है, यदि आपके पास u और v कोई दो फंक्शन है और वो इस फॉर्म के हैं, u अपॉन v के फॉर्म के, इसका आप x के रेस्पेक्ट में differentiation करते हैं तो आपके पास क्या, कैसे करेंगे, जो डिनोमीटर है ना v है, v का आप स्क्वायर करेंगे, फिर ऊपर डिनोमीटर को छोड़ेंगे, u का क्या करना है, x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है u को, बीच में आपके पास माइनस आएगा, फिर आप v को छोड़ते हैं और u को x के रेस्पेक्ट में क्या कर लेते हैं, डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। आई होप आप लोग को ये सब समझ में आ रहा होगा, ठीक है। पहले क्या करा, v को छोड़ा, u को डिफ्रेंशिएट किया, माइनस u को छोड़ा, किसको छोड़ा, u को छोड़ा और v को आपने x के रेस्पेक्ट में क्या कर लिया, डिफ्रेंशिएट कर लिया, ठीक है। चलिए इस फॉर्मूले की हेल्प से हम लोग सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे पास डिनोमिनेटर है ना, cos of c x plus d, denominator का हम लोगों ने स्क्वायर करना होता है, यानी कि मैं क्या करूंगा, cos c x plus d, इसका क्या कर लूंगा, स्क्वायर कर लूंगा, ठीक है। फिर इसको छोड़ना होता है, cos c x plus d को मैं छोड़ दूंगा, और डिफ्रेंशिएट किसको करूँगा, sine a x plus b को, यानी कि d upon d x sine a x plus b, ये हमारा क्या होगा, डिफ्रेंशिएट होगा, ठीक है। बीच में आपके पास क्या आएगा, माइनस आएगा, माइनस लगाएँगे आप। फिर sine a x plus b को छोड़ेंगे, किसको छोड़ेंगे, sine a x plus b को छोड़ेंगे और जो डिनोमीटर में है इसको डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, d upon d x cos c x plus d को आप क्या करेंगे, एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, ठीक है। आई होप आप लोग को ये सब समझ में आ रहा होगा। चलिए ये आपका ऐसी रहेगा, cos c x plus d आपका ऐसी रहेगा, ठीक है। Sine a x plus b, इसका आप एक्स के रेस्पेक्ट में differentiation करते हैं। थोड़ी देर के लिए ए एक्स प्लस बी को हम क्या मानेंगे, एक्स मान लेंगे, यानी कि हम साइन एक्स का एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव लिखेंगे जो क्या आता है, कॉस एक्स आता है, यानी कि cos x a x plus b, x की जगह क्या था, ए एक्स प्लस बी था। फिर आपने क्या करना होता है, इस ए एक्स प्लस बी को भी डिफ्रेंशिएट करना होता है। ए एक्स प्लस बी का आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपके पास सिर्फ क्या आएगा, ए आएगा, जो मैं आगे लिख दे रहा हूं ए, ठीक है। बीच में आपके पास माइनस, आगे आप इसको ऐसे ही रहने देंगे, sine a x plus b आपका ऐसे ही चलेगा, ठीक है। Cos c x plus d को एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी कि आप सी एक्स प्लस डी को थोड़ी देर के लिए एक्स मानेंगे, आपका क्या बन जाएगा, कॉस एक्स बन जाएगा। कॉस एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रेस्पेक्ट में क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है, माइनस साइन एक्स की जगह क्या है, सी एक्स प्लस डी है। फिर इस सी एक्स प्लस डी को भी आप डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, क्या आएगा आपके पास, सी आएगा। आई होप आप लोग को ये सब समझ में आ रहा होगा। और डिवाइड में क्या चलेगा ना आपके पास, डिवाइड में हो जाएगा cos square c x plus d, ये कहाँ आ गया, डिवाइड में आ गया, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सही तरीके से लिखते हैं, ये माइनस और माइनस को आपस में इंटू करा देंगे, यानी कि आपके पास जो d y upon d x आएगा ना, वो क्या आ जाएगा, a cos c x plus d cos a x plus b, बीच में आपके पास माइनस और माइनस आपस में क्या हो जाएँगे, प्लस हो जाएँगे मल्टीप्लाई होके, ठीक है। और ये आएगा आपके पास c sine a x plus b, क्या आया, ए एक्स प्लस बी आया, और यहां से आपके पास आ जाएगा sine c x plus d, sine c x plus d आ जाएगा। और डिनोमीटर में आपके पास क्या है, cos square c x plus d, denominator में क्या है आपके पास, cos square c x plus d, ये डिनोमीटर में है, और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा, ठीक है। आई होप आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा। आज की वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, अगली वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चन लेकर आएँगे। धन्यवाद।